प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
मैं तेरी स्तुति करूँ, हे मेरे परमेश्वर, तेरे ही नाम की स्तुति हो, सदा मैं तेरी रहूँ। तेरे ही नाम की स्तुति हो, सदा मैं तेरी रहूँ।
आज का संदेश ब्रदर नेल्सन थॉमस मुंबई से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
प्रभु परमेश्वर की स्तुति हो। शुभ संदेश के हमारे सारे श्रोताओं को एक और बार मसीह यीशु के अतिश्रेष्ठ नाम में नमस्कार और अभिनंदन। थोड़ी देर के हमारे मनन के लिए मत्ती सुसमाचार छह अध्याय उन्नीस से लेकर इक्कीस पदों को हम पढ़ेंगे। Matthew's Gospel chapter six nineteen to twenty one. अपने लिए पृथ्वी पर धन संचय मत करो, यहाँ कीड़ा और जंग नष्ट करते हैं और जहाँ चोर सेंध लगाकर चोरी करते हैं, परंतु अपने लिए स्वर्ग में धन संचय करो, जहाँ ना कीड़ा ना जंग नष्ट करते हैं और ना ही चोर सेंध लगाकर चोरी करते हैं, क्योंकि जहाँ तेरा धन है वहाँ तेरा मन भी लगा रहेगा। यहाँ प्रभु यीशु मसीह एक मसीह विश्वासी को संपत्ति के संबंध में क्या विचार होना है, क्या दृष्टिकोण होना है, इसके बारे में कहते हैं। शायद इन वचनों को पढ़ते समय मन में गलत फहमी संभव है। यीशु मसीह इन वचनों में ये नहीं बोलता है कि आज आपके पास जो भी है आज ही समाप्त करो। पवित्र शास्त्र बाइबल जरूर अलग-अलग जगह में इस बात को कहते हैं कि हमारे पास जो, जो भी साधन है, संपत्ति है, उसका सही उपयोग करना है। परमेश्वर पर भरोसा रखते हुए अपने लिए और अपने बच्चों के लिए संभालने के संबंध में कई जगह पढ़ते हैं। सुलेमान नीति वचन में कहते हैं, आलसी चींटी के पास जा, वो ग्रीष्म काल में अपने भोजन का प्रबंध करती है, कटनी के समय भोजन सामग्री एकत्रित करती है। प्रेरित पौलुस भी सूचना देते हैं, बच्चों के लिए माँ-बाप संभालते हैं और इसलिए बिल्कुल गलत नहीं है कि आपके पास जो भी साधन है या प्रोविजन है, संपत्ति है, आप एक ही दिन में समाप्त नहीं किया, कल के लिए अपने बच्चों के लिए आप संभालते हैं, सुरक्षित रखते हैं। ये एक बुराई नहीं, ये सही रीति है, उसमें कोई गलती नहीं। लेकिन प्रभु यीशु मसीह इन वचनों में क्या कहते हैं? इक्कीसवां पद में हमको सूचना मिलता है यीशु मसीह का उद्देश्य क्या है। जहां तेरा धन है वहां तेरा मन भी लगा रहेगा। प्रभु यीशु मसीह यहाँ हमारी प्राथमिकता की बात पर उंगली लगाते हैं। हमारा मन, हमारा भरोसा, हमारा हृदय। प्रभु यीशु मसीह स्वयं एक दृष्टांत कहा जो हम पढ़ते हैं लूका बारहवां अध्याय में तेरहवां पद से लेके, जो मूर्ख धनी मनुष्य जब उसको बहुत उपज मिला, उसने सोचा अपनी भिखारियों को तोड़कर बड़ी भिखारियां बनाऊंगा, उन्हीं में अपना सारा अनाज और संपत्ति रखूंगा। और वो अपने से कहते हैं, हे मेरे प्राण, तेरे पास बहुत वर्षों के लिए बहुत सी संपत्ति रखी है, चैन कर खा पी और आनंद मना। तो यहाँ प्रभु यीशु मसीह डांटते हैं या इस प्रकार का जो दृष्टिकोण या विचार का खंडन करते हैं कि धन इकट्ठा करके, संपत्ति इकट्ठा करके, अपने लिए अपने परिवार के लिए बहुत इकट्ठा करके आराम से रहकर सुख विलास बिता सकते हैं। ये हमारा मन को दर्शाता है। संपत्ति पर मन लगाना, संपत्ति पर भरोसा रखना, सोचना कि संपत्ति हमें सुरक्षा देता है, संपत्ति हमें समाधान और आश्वासन देते हैं, ये बात के खिलाफ यीशु मसीह यहाँ कह रहा है। और उतना भी नहीं, इन पदों में प्रभु यीशु मसीह ये भी बताते हैं, सूचना देते हैं, संपत्ति या साधन, रिसोर्सेस जो भी हो, अपना स्वार्थता में इकट्ठा करके रखना वो गलत बात है। यहाँ दो तीन बातें मैं मन में रखना है, जल्दी हम विचार करके समाप्त करेंगे। पहली बात यह है कि संसार में कुछ भी नहीं जो हमेशा के लिए रहेगा। यीशु मसीह ने वचनों में क्या बोला? धन संपत्ति जो कीड़ा और जंग नष्ट करते हैं और चोर सेंध लगाकर चोरी करते हैं। मेरे प्यारे भाई बहन, आप कुछ भी इकट्ठा करो, संपत्ति हो, घर हो, जमीन हो, कुछ भी इकट्ठा करो, इसका कुछ भी सनातन काल का मूल्य नहीं है। या तो नष्ट हो जाएगा, या तो खराब हो जाएगा, नहीं तो किसी ने चुरा कर लेकर जाएगा, और वो भी नहीं है तो एक दिन हम इन सारी चीजों को छोड़ कर जाएंगे। कितना गहराई से परमेश्वर का डर के साथ विचार करने की सच्चाई है। कब तक हम पकड़ कर रखेंगे? हम दावा कर सकते हैं मेरा घर, मेरी संपत्ति, मेरी गाड़ी, हम दावा कर सकते हैं। कब तक करेंगे? आज आप करेंगे, कल शायद नहीं होगा। मेरे प्यारे भाई बहनों, कभी भी हमारे सांसारिक संपत्ति के ऊपर भरोसा नहीं करना है, क्योंकि किसी भी प्रकार सुरक्षित नहीं। या तो वो जाएंगे, नहीं तो हम जाएंगे। मूर्खता है सांसारिक संपत्ति पर भरोसा रखकर सोचना कि हम सुरक्षित हैं। और दूसरी बात, ये पदों में यीशु मसीह हमें सिखाते हैं हमारी सारी आवश्यकताओं के लिए परमेश्वर पर भरोसा रखना है। जैसा प्रभु हमें बलवंत करते हैं, वैसा हमें काम करना है, कमाना है, खर्च करना है। इफिसियों की पत्री चार अध्याय का एक वचन मैं आपके सामने जल्दी पढ़ता हूं। यहां ऐसा लिखा है, इफिसी चार का अट्ठाईस, परंतु भलाई करने के लिए अपने हाथों से परिश्रम करें, जिसे कि आवश्यकता में पड़े हुए को देने के लिए उसके पास कुछ हो। देखिए, हम इस बात को मन में समझना है। हमारे पास जो कुछ है, ठीक है, अपना है, आपका है, प्रभु ने हमारी हाथों में दिया है। प्रभु ने हमारे हाथों में दिया हुआ संपत्ति साध हमारे लिए इस्तेमाल करने का है। उसी प्रकार प्रभु के लोगों के लिए, दूसरों के जो आवश्यकता में है, जो जरूरत पर है, इस्तेमाल करना है। प्रभु की सेवा के लिए इस्तेमाल करना है। तो इसलिए हमारे हर रोज की आवश्यकता के लिए परमेश्वर पर भरोसा रखता, रखते हुए मेहनत करके, कमा के, खर्च करके, प्रभु की सेवागाई में प्रभु के लोगों के लिए खर्च करके हमें आगे बढ़ना है। मेरे प्यारे भाई बहनों, हमारे पास जो है प्रभु की महिमा के लिए खर्च करना है। और तीसरी और अंतिम बात हमें मन में रखने की, रखने का ये है, यीशु मसीह खुद यहाँ इन वचन में कहा, स्वर्ग में धन संचय करो। जैसा इस संसार पर रहकर हमारे समय, हमारी शक्ति, एनर्जी, ऊर्जा और रिसोर्सेस जो प्रभु की महिमा के लिए खर्च करते हैं, प्रभु के लोगों के लिए खर्च करते हैं, वो एक बर्बाद नहीं, स्वर्ग में हमारा धन को इकट्ठा करता है। मन में रखिएगा, स्वार्थता में अपने लिए, अपने परिवार के लिए, बच्चों के लिए, अगले पीढ़ी पीढ़ी के लिए इकट्ठा करते हो, मतलब नहीं है। लेकिन प्रभु की महिमा के लिए खर्च करना, स्वर्ग में धन संचय करना है। लूका सुसमाचार छह अध्याय में यीशु मसीह ने ऐसा एक वचन कहा, लूका छह का अड़तीस पद, दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा, क्योंकि जिस नाप से तुम दूसरों के लिए नापते हो उसी नाप से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा। जो देते हैं प्रभु उनके हाथों में और ज्यादा देते हैं कि वो और देते रहे। प्यारों, जो विश्वासी लोग ये अनुभव करते हैं वो समझते हैं, जैसा आप देते हैं वैसा मिलते हैं, ताकि आप देते रहे। हमारा प्रभु कभी भी कर्जदार, उसके ऊपर स्वर्ग में हमारा धन हम इकट्ठा करते हैं। एक और वचन मैं पढ़ूंगा और समाप्त करूंगा, वो दूसरी कुरिन्थी नौ का छह है। जो थोड़ा बोएगा वो थोड़ा ही काटेगा, जो अधिक बोएगा वो अधिक। प्रभु हमें सहायता करे। हमारा मन कहाँ है, हृदय कहाँ है?
हमारा भरोसा कहाँ है? सबसे बड़ी और अवश्य बात यह है, हमारा हृदय परमेश्वर से अच्छी रिश्ता में हो, प्रभु से सही रिश्ता में हो। परमेश्वर पर और परमेश्वर की बातों पर मन लगाकर हम आगे बढ़ेंगे। सारी आवश्यकताएं, सांसारिक बातें सही समय पर सही जगह आ जाएगा। प्रभु हमें सहायता करे। संसार में रहकर स्वर्ग के लिए जीना है, स्वर्ग में धन संपत्ति इकट्ठा करना है। प्रभु इन वचनों से सहायता करें। प्रभु के नाम की महिमा।